विदेशी बाजारों में खाद्य तेल तिलहनों की कीमतों में लगातार तेजी के बावजूद मूंगफली तेल तिलहन, तिल, सीपीओ और पामोलिन के भाव में ज्यादा उठापटक देखने को नहीं मिली। वहीं दूसरी तरफ किसानों के बुआई में व्यस्त रहने से sarson तेल तिलहन के भाव में नरमी आई है। मिली जानकारी के मुताबिक सूरजमुखी और सोयाबीन तेल के शुल्क मुक्त आयात का कोटा निर्धारित किए जाने के बाद बाकी आयात का काम लगभग रुक जाने की वजह से कम सप्लाई की स्थिति के चलते तेल तिलहन बाजार में कच्चे पाम तेल, सीपीओ और पामोलिन के भाव में सुस्ती के साथ कारोबार हफ्ते के शुरुआती दौर में देखने को मिल रहा है। मिली जानकारी के मुताबिक मलेशियाई एक्सचेंज और शिकागो एक्सचेंज में भी तेजी देखने को मिली है। दरअसल सरकार ने खाद्य तेल प्रसंस्करणकर्ताओं को अगले दो साल तक सालाना 20-20 लाख टन सोयाबीन और सूरजमुखी तेल का शुल्क मुक्त आयात करने की छूट दी है। इसके बाद होने वाले आयात पर आयातकों को सात रुपये प्रति किलो के हिसाब से शुल्क अदा करना होगा, लेकिन कोटा वाले सस्ते आयातित तेल के मुकाबले बाकी आयातित तेलों के महंगा और गैर प्रतिस्पर्धी होने के कारण आयातक नए सौदे नहीं कर पा रहे। इसकी वजह से खाद्य तेलों में कम सप्लाई की स्थिति पैदा हो गई है। जानकारों को कहना है कि सरकार को देश में तेल तिलहन उत्पादन बढ़ाने और आयात पर निर्भरता खत्म करने के लिए अपने इस फैसले को बदलते हुए इन आयातित तेलों पर फिर से 20 से 30 फीसद का आयात शुल्क लगा देना चाहिए और आयात की कोटा व्यवस्था खत्म कर देनी चाहिए। इससे सरकार को राजस्व की भी प्राप्ति होगी और किसानों की फसल बाजार में खपेगी और आयात बढ़ने की वजह से खाद्य तेल भी सस्ते होंगे। इससे उपभोक्ताओं को भी राहत मिलेगी। सरकार को खाद्य तेलों की सप्लाई श्रृंखला को बनाए रखने के लिए सोयाबीन, जिगम और सूरजमुखी तेल के आयात की सीमा को पूरी तरह खत्म कर देना चाहिए या पहले की तरह पाँच प्रतिशत का आयात शुल्क लगा देना चाहिए। इस फैसले से आयात बढ़ने के बाद उपभोक्ताओं को भी सस्ते में खाद्य तेल उपलब्ध हो सकेगा। Bureau report, market times TV.